बिग बॉस के घर में किस नहीं की पूजा? कौन किस से परिशान होकर करने लगा पूजा? हम आपको टीवी धमाका पर बताने जा रहे हैं लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर लीजिए बिग बॉस के घर में आज रुबिना दिलेक ने अपनी मन की शांती के लिए पूजा की आप सभी जानते हैं कि रुबिना जो है राकी की हरकतों से बहुत ज़्यादा परिशान है ऐसे में उनके मन को शांती मिले इस बात के लिए वे घर के अंदर हाथ जो कर पूजा करती हुई नजर आई राकी सावन की जिस तरीके से बत्तमीजियां बढ़ती जा रही है उसकी वज़े से रुबिना दिलेक बहुत ज़्यादा परिशान है इतना ही नहीं वे गुरुवार के दिन घर के अंदर रोती हुई भी नजर आई थी वहीं कल हमने देखा कि कैसे जब वे तयार होकर लाल परी बन कर बहार आई तब उन्होंने हाथ जोड कर पूजा की वहीं बिग बॉस के गार्डन एरिया में जो बर्गत का पेड़ है उसमें जाकर उन्होंने उसको चूकर कुछ मननत भी मांगी और हाथ जोड़े जाहिर से बात है कि रुबिना जो है अपनी मन की शान्ती के लिए पूजा कर रही थी और इसी बात का जिक्र निकी तंबोली से गार्डन एरिया में भी वो करती हुई नजर आई रुबिना काफी दिनों से परिशान है क्योंकि जिस तरीके से राकी सावन उन्हें और उनके पती अभी नवशुकला को बार बार परिशान कर रही है घर के अंदर राकी के साथ उनका जगड़ा भी हुआ था वहीं अभी नव के साथ भी इसी बात को लेकर बहस भी हो गई जिसके बाद रुबिना इतनी परिशान हुई कि उन्होंने सबसे पहले शाम को तयार होकर हाथ जोड़कर मननत मांगी और जो है अपने मन की शान्ती के लिए मेडिटेशन भी किया आपको क्या लगता है कि राखी की वज़े से रुबिना बहुत परिशान हो रही है आप क्या कहेंगे कमेंट जरूर कीजिएगा और ऐसे ही बिग बॉस की धमाकेदार खबरों के लिए सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा टीवी धमाका